पीएम मोदी ने विपक्ष पर साधा निशाना, कहा चुनाव की घोषणा से पहले से ही कांग्रेस के नेता अपनी हार मान चुके हैं। इंडिया अलायंस को चुनाव में लड़ने के लिए उम्मीदवार तक नहीं मिल रहा। पीएम मोदी ने राहुल गांधी पर तंज कसते हुए कहा कि कांग्रेस के शहजादों को भी वायनाड में संकट दिख रहा है, जैसे कि वायनाड में छब्बीस अप्रैल को वोटिंग पूरी हो जाएगी। कांग्रेस राहुल गांधी के लिए एक और सीट घोषित कर देगी। केंद्रीय मंत्री संबलपुर लोकसभा क्षेत्र से भाजपा उम्मीदवार धर्मेंद्र प्रधान ने अग्निवीर अभ्यर्थी से बातचीत की। आंध्र प्रदेश कांग्रेस प्रमुख का कडप्पा लोकसभा सीट से पार्टी की उम्मीदवार वाई एस शर्मिला ने रोड शो किया और इस दौरान उन्होंने जनता से कांग्रेस के पक्ष में वोट देने की अपील की। भोपाल में मध्य प्रदेश के सी एम मोहन यादव की मौजूदगी में कई कांग्रेस नेता और कार्यकर्ता बीजेपी में शामिल हुए। इस दौरान सभी ने बीजेपी का समर्थन की बात की। पंजाब में कांग्रेस को बड़ा झटका। हिमाचल प्रदेश के कांग्रेस प्रभारी और प्रियंका गांधी के करीबी तजविंदर सिंह बिट्ट ने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। बेंगलुरु में पीएम मोदी के आगमन से पहले कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन का आह्वान किया। इस पर पुलिस ने प्रदर्शन की अनुमति देने से इनकार किया और कांग्रेस कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया। राउज एवेन्यू कोर्ट ने दिल्ली उत्पाद शुल्क नीति से जुड़ी हुई सी बी आई और ई डी केस में रेगुलर जमानत की मांग वाली मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका खारिज कर फैसला सुरक्षित रखा। सी बी आई के वकील ने आप नेता की जमानत का विरोध करते हुए कहा कि मनीष सिसोदिया मुख्य आरोपी हैं और सबूतों से छेड़छाड़ कर सकते हैं। तमिलनाडु के कांचीपुरम में मतदान होने के बाद ई वी एम और वी वी पी ए टी को स्ट्रांग रूम में लाया गया। तमिलनाडु लोकसभा चुनाव में उनहत्तर दशमलव चार छह प्रतिशत मतदान हुआ। ओडिशा के झारगुड़ा में शुक्रवार शाम हुए हादसे में मरने वालों की संख्या सात हो गई है। महिलाएं और बच्चे समेत मिलाकर के पचास यात्री को लेकर के जा रही थी नाव महानदी में पलट गई। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में कई जगहों पर बारिश हुई है, जिसके बाद तापमान में काफी गिरावट। गाजियाबाद के घोड़ा कॉलोनी में एक गोदाम में लगी आग। गनीमत रही कि इस घटना में किसी की जान को कोई नुकसान नहीं हुआ। दमकल की गाड़ियों ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। हापुड़ में भी एक गारमेंट शोरूम में लगी आग, जिसके बाद दमकल ने आग पर काबू पाया। पश्चिम बंगाल के पूर्व मेदिनीपुर के हल्दिया में सुपरमार्केट क्षेत्र के आठ दुकानों में लगी आग। गनीमत रही कि इस हादसे में किसी को कोई नुकसान नहीं। उत्तराखंड के चंपावत में कई जंगलों में भीषण आग। मौलानी के सामाजिक कार्यकर्ता ने वन विभाग पर आरोप लगाया है कि वो घटना को गंभीरता से नहीं ले रहे।
टोडा भीम के पुरानी अनाज मंडी परिसर में श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ हुआ। महिलाओं ने पुरानी अनाज मंडी में विधि विधान से पूजा अर्चना की और सिर पर कलश रख करके यात्रा निकाला। बानसूर पुलिस ने थाने के मेंस में खाना पकाने वाले लांगरी की बेटी की शादी में भात दिया और डी एस पी थाना अधिकारी सहित कई पुलिस अधिकारी ने एक लाख इक्यावन हजार रुपए नकद और आभूषण दिए। कोटपुतली के बानसूर में अमर बाबा श्री गिरधारी दास महाराज का लकी मेले का आयोजन हुआ है। मंदिरों को फूलों से सजाया गया। जैसलमेर में मतदान के प्रति जागरूक करने के लिए ट्राईसाइकिल रैली निकाली गई। दिव्यांग मतदाता और प्रशासनिक अधिकारियों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। लोकसभा चुनाव को लेकर के आसींद में मतदाताओं को जागरूक करने की बड़ी पहल देखने को मिली। सहायक निर्वाचन अधिकारी की मौजूदगी में लोगों के हाथों पर रक्षा सूत्र बांधकर चुनाव में मतदान करने का वचन लिया। देसुरे में के अपीना में स्कूली छात्र छात्राओं ने मतदाता जागरूकता रैली निकाली, वोट देने की अपील की और इस दौरान स्कूल टीचर समेत कई लोग मौजूद रहे। कोटा के रामगंज मंडी में हजन दादी अम्मा चिस्तिया के तीन दिवसीय उर्स का कुल की रस्म के साथ ही समापन हुआ। जायरीनों ने मजार पर अकीदत के फूल पेश किए। प्रतापगढ़ में एक चार पहिया वाहन ने बाइक को टक्कर मार दी और मौके से फरार हो गया। हादसे में तीन लोग गंभीर रूप से घायल। लालसोट में भीषण अग्निकांड, छह घर जलकर खाक। दमकल ने तीन घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। भुसावर के राजा मंडी के पास दुकान में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई। सारा सामान जलकर खाक। दमकल ने कड़ी मशक्कत के बाद काबू पाया आग पर। यू पी बोर्ड की दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट आज जारी किया जाएगा। यू पी बोर्ड अध्यक्ष दोपहर दो बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस का रिजल्ट घोषित करेंगे। गाजियाबाद के मुरादनगर में चार साल की बच्ची के साथ हैवानियत के बाद उसकी हत्या की गई है। आरोपी ने ईंट पत्थर से कुचलकर बच्ची को मार दिया। मैनपुरी के बेलधारा गांव में भीषण सड़क हादसा। तेज रफ्तार ट्रक ने ट्रैक्टर ट्रॉली को टक्कर मार दी। इस हादसे में चार लोग मैनपुरी में हुए सड़क हादसे पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दुख जताया। सी एम ने शोक संतप्त परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की। मध्य प्रदेश के बैतूल में होमगार्ड और पुलिस के जवानों ने से भरी बस पलट गई। हादसे में इक्कीस जवान घायल हो गए और जिनका इलाज जारी है। धार के भोजशाला में तीसवें दिन का सर्वे जारी है। एस आई की टीम हिंदू और मुस्लिम पक्षकार मौजूद, सुरक्षा को लेकर पूरे इंतजाम। अशोकनगर में बी जे पी नेता अमर सिंह छाबड़ा के साथ मारपीट हुई है। तीन बाइक सवार युवकों ने बी जे पी नेता पर लाठियों से हमला किया। इंदौर में युवक ने ऊंट को सिगरेट पिलाया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो देख भी पीपल फॉर एनिमल संस्था ने थाने में शिकायत दर्ज कराई। खरगोन में रफ्तार का कहर दिखा, जहां पर तेज रफ्तार वाहन ने दो बाइक को टक्कर मार दी। हादसे में तीन लोगों की मौके पर मौत। बलरामपुर में दो कर्मचारियों को निलंबित किया गया। दोनों कर्मचारियों ने निर्वाचन कार्य में लापरवाही बरती थी, जिस पर जिला निर्वाचन अधिकारी और कलेक्टर ने संज्ञान लिया। बलरामपुर में जंगल में कई एकड़ तक भीषण आग लग गई और इस वजह से सैकड़ों पेड़ पौधे जलकर के खाक। वाड्रफनगर वन परिक्षेत्र का मामला। महासमुंद में मतदान प्रतिशत बढ़ाने और शत प्रतिशत मतदान को लेकर के प्रशासन ने बाइक रैली का आयोजन किया।